दोस्तों Pendrive तो आप लोगों ने यूज़ किया ही होगा और आपके साथ ये इंसिडेंट भी हुआ होगा कि आपके कंप्यूटर में आपने अपने Pendrive के अंदर बहुत सारे फाइल्स को स्टोर किया, उसके बाद उस Pendrive को आपने किसी दूसरे के कंप्यूटर में या फिर आपके ऑफिस के कंप्यूटर में कनेक्ट किया। कनेक्ट करने के बाद आपने देखा कि Pendrive के अंदर और एक Pendrive का शॉर्टकट आ रहा है और शॉर्टकट को ओपन किया तो आपको अपने सारे फाइल्स आपको मिल गए। लेकिन वापस जब आपने अपने Pendrive को अपने कंप्यूटर में लाके कनेक्ट किया, कनेक्ट करने के बाद आपने एंटीवायरस से स्कैन किया, उसके बाद आपने ओपन किया तो Pendrive के अंदर कुछ नहीं है, लेकिन Pendrive में ऑक्यूपाइड स्पेस भी दिखा रहा है, लेकिन Pendrive को ओपन करने के बाद कोई फाइल नहीं दिख रहा है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे आप अपने Pendrive के अंदर जो फाइल्स एंड आपका डेटा है उसको आप कैसे Protect कर सकते हैं इनके जैसे Virus से। हेलो दोस्तों, welcome to Clicks and Bits, मैं देवाशीष। अगर आप इस चैनल में नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को, नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक करके, and don't forget to turn on the bell notification, क्योंकि मैं ऐसे ही computer servers, networking, I O T related advance basic and latest topics के ऊपर वीडियोस बनाता रहता हूँ, वो भी प्रैक्टिकल एग्जांपल के साथ। दोस्तों अभी कुछ दिन पहले मेरे एक व्यूअर ने पूछा कि कैसे हम अपने Pendrive के अंदर जो स्टोर किया हुआ डेटा है उसको हम कैसे Viruses से Protect करके रख सकते हैं। तो मैंने सोचा ये एक्चुअली एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है, क्योंकि इसको मैंने भी बहुत बार एक्सपीरियंस किया है, I am sure आप लोगों ने भी किया होगा। तो इसीलिए मैं आज आपको यहाँ पे तीन अलग अलग solutions बताऊंगा इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, और एक मैं चौथा सोल्यूशन भी बताऊंगा जो कि पूरे यूट्यूब में फैला हुआ है, लेकिन वो इतना ज़्यादा यूजफुल है नहीं एक्चुअली। तो इन तीन solutions में से आप कोई भी एक सोल्यूशन को एडॉप्ट करेंगे तो I am sure आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। वीडियो के इस पार्ट को स्किप करके आप ये जो तीन solutions है इनमें से कोई भी एक पर्टिकुलर सोल्यूशन को आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो वीडियो का स्क्रब बार है इसको यूज़ करके मैं आप लोगों को जज नहीं करूँगा। <laughs> ऑब्वियसली जो चौथा सोल्यूशन है उसको आप स्किप ही कर दीजिए। तो without any further delay let's get started.
ये जो पहला सोल्यूशन है ये एक्चुअली बेस्ट सोल्यूशन है। इसके लिए आपके Pendrive या फिर Memory Card में इसके जैसा एक Write Protection Lock होना चाहिए। तो यहाँ पे मेरे पास कुछ Memory Card एंड ये जो एडॉप्टर है ये actually micro S D to S D adapter है, इसमें भी एक Write Protection Lock है। तो इसको लॉक को अगर ऑन करके रखेंगे तो आपके Pendrive या Memory Card के अंदर कोई भी सॉफ्टवेयर या फिर Virus या फिर आप खुद भी उसके अंदर कुछ डेटा या फिर कुछ राइट नहीं कर पाएंगे और उसके बाद कुछ डिलीट भी नहीं कर पाएंगे। Pendrive में इस तरह का बटन होता है, ये एक्चुअली Write Protection Lock का बटन नहीं है, लेकिन अमेज़ॉन में आपको इस तरह के Write Protection Lock के साथ Pendrive मिल जाएगा। तो अभी चलिए मैं आप लोगों को जो सेकंड बेस्ट सोल्यूशन है उसके बारे में बताता हूँ। ये जो सेकंड सोल्यूशन है इसमें आप अपने Pendrive या फिर Memory Card को विंडोज़ में जो Bit Locker का फीचर है उसको यूज़ करके एनक्रिप्ट करके रख सकते हैं। लेकिन ये जो Bit Locker है ये विंडोज़ सेवन के अल्टीमेट एडिशन में अवेलेबल है, प्रोफेशनल में अवेलेबल नहीं है, और प्रोफेशनल के नीचे का जो एडिशन है उसमें भी अवेलेबल नहीं है। और विंडोज़ एट से वो प्रोफेशनल एडिशन के अंदर अवेलेबल रहता है। तो आप एनक्रिप्ट करने के लिए Bit Locker का यूज़ कर सकते हैं और आप Encryption के बाद Pendrive को जो अनलॉक करना होता है वो आप विंडोज़ सेवन के कोई भी एडिशन, विंडोज़ टेन या विंडोज़ एट के कोई भी एडिशन में अनलॉक करने का फीचर रहता है। आपके Pendrive के ऊपर Bit Locker को ऑन करने के लिए उसके ऊपर राइट क्लिक कीजिए। उसके बाद कॉन्टेक्स्ट मेन्यू में से टर्न ऑन Bit Locker में क्लिक कीजिए। उसके बाद ये विंडो आएगा और उसमें ये प्रोग्रेस बार आएगा, थोड़ी देर वेट कीजिए। उसके बाद ये पासवर्ड सेट करने के लिए पूछेगा, यहाँ पे आपको पासवर्ड सेट करना है और याद रखिए ये पासवर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस पासवर्ड के बिना आपके Pendrive के अंदर नए फाइल्स एंड फोल्डर्स को स्टोर करना या फिर डिलीट करना तो आप छोड़ ही दीजिए, आप पहले से स्टोर किया हुआ फाइल्स को एक्सेस भी नहीं कर पाएंगे। तो इस पासवर्ड को आपको याद रखना है। तो यहाँ पे आपको एक रिकवरी की को सेव करने के लिए बोलेगा, तो इसको आप सेव कर लीजिए अपने कंप्यूटर में। अगर आप कभी पासवर्ड को भूल जाएंगे तो इस रिकवरी की को यूज़ करके अनलॉक कर पाएंगे आपके अपने Pendrive को। उसके बाद एंटायर ड्राइव Encryption को सिलेक्ट कीजिए, नेक्स्ट में क्लिक कीजिए, स्टार्ट एनक्रिप्टिंग में क्लिक कीजिए तो Encryption का मेथड स्टार्ट हो जाएगा। तो इसके लिए थोड़ा लंबा टाइम लगेगा, ये डिपेंड करेगा आपके Pendrive के साइज़ के ऊपर या फिर जो Memory Card आप एनक्रिप्ट करेंगे उसके साइज़ के ऊपर। Encryption खत्म होने के बाद कुछ इस तरह का एक डायलॉग बॉक्स आएगा और आपका जो Pendrive है उसके ऊपर राइट क्लिक करने के बाद कॉन्टेक्स्ट मेनू में ये जो manage BitLocker and change BitLocker password का ऑप्शन आपको मिल जाएगा।
तो Bit Locker से अपने Pendrive को एनक्रिप्ट करने के बाद आप अपने कंप्यूटर में उसको कनेक्ट करेंगे तो ये देखिए, ये मेरा विंडोज़ टेन का सिस्टम है, इसमें मैंने कनेक्ट किया है Pendrive को। तो यहाँ पे देखिए Pendrive का आइकन कुछ ऐसा आ रहा है। तो आप इसको ओपन करने जाएंगे तो ये पासवर्ड पूछेगा, तो यहाँ पे आपको पासवर्ड डालने के बाद ही आप इस Pendrive को एक्सेस कर सकते हैं। तो Virus इसके लिए भी सेम ही होगा, वो आपके डेटा को एक्सेस कर नहीं पाएगा। यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, देखिए मैं पासवर्ड डाला, मैंने डालने के बाद मैं एंटर में प्रेस किया, थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन उसके बाद Pendrive अनलॉक हो जाएगा। तो अनलॉक होने के बाद आप इसके अंदर कोई भी फाइल को स्टोर कर सकते हैं या फिर आप नए फाइल को यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं, वो आप अपने हिसाब से इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस Pendrive को आप इजेक्ट करेंगे, इजेक्ट करने के बाद Pendrive वापस से आपका लॉक हो जाएगा, ठीक है। तो आप वापस फिर से इसको कनेक्ट करेंगे तो तब आपको पासवर्ड वापस से डाल के इसको अनलॉक करना है। देखिए मैंने अभी इसको कनेक्ट किया, ये देखिए ये आ गया है। इसको वापस से ओपन करने के लिए फिर से आपको पासवर्ड डालना पड़ेगा। ये देखिए ये फाइल है इसके अंदर। तो चलिए मैं अभी आप लोगों को जो तीसरा मेथड है, तीसरा मेथड आपको बताता हूँ। इस मेथड के लिए मैं ये विंडोज़ सेवन का जो सिस्टम है इसको मैं यूज़ कर रहा हूँ।
तो यहाँ पे देखिए ये मेरा Pendrive इसमें कनेक्टेड है, इसको मैं अभी राइट प्रोटेक्टेड बनाऊंगा। ये जो solutions है ये इनको मैं अलग अलग ऑपरेटिंग सिस्टम्स में इसलिए आप लोगों को दिखा रहा हूँ क्योंकि मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ ये जो मेथड्स मैं बता रहा हूँ ये सारे मेथड कितना फ्लेक्सिबल हैं। ये सारे मेथड्स ये सारे ऑपरेटिंग सिस्टम्स में चलेंगे, सारे ऑपरेटिंग सिस्टम्स के लिए ये एप्लीकेबल है, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो यहाँ पे देखिए ये जो विंडोज़ सेवन है, विंडोज़ सेवन वाले सिस्टम में ये Pendrive है, ये Pendrive यहाँ पे शो हो रहा है। तो यहाँ पे मैं कोई भी नया फोल्डर क्रिएट कर सकता हूँ, उसके बाद नया फाइल भी क्रिएट कर सकता हूँ, उसको मैं डिलीट भी कर सकता हूँ। ठीक है, मैं नया और एक नया फाइल क्रिएट कर दूँगा, ये जिप फोल्डर मैंने क्रिएट कर दिया। ठीक है, तो ये अभी राइट प्रोटेक्टेड नहीं है। तो इसको अभी राइट प्रोटेक्टेड बनाने के लिए क्या करेंगे, देखिए ये जो Pendrive है, Pendrive को के प्रॉपर्टीज़ में जाना है। ठीक है, लेकिन आपको एक चीज़ याद रखना है, आपका जो Pendrive है वो N T F S format में फॉर्मेटेड होना चाहिए। अगर आपका Pendrive फैट या फैट थर्टी टू में फॉर्मेट किया हुआ है तो ये काम नहीं करेगा। ठीक है, तो ये पहला चीज़ ये है कि आपका Pendrive N T F S format में होना चाहिए। ठीक है, तो N T F S format में अगर फॉर्मेटेड रहेगा तभी आपको ये सिक्योरिटी ऑप्शन आपको मिलेगा। तो यहाँ पे आप एवरीवन को सिलेक्ट कीजिए। एवरीवन को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे एडिट में जाइए। एडिट में जाने के बाद यहाँ पे डिनाई में जाइए। डिनाई में जाने के बाद यहाँ पे आप रीड एंड एग्जीक्यूट को अलाउ कर दीजिए। तो यहाँ पे देखिए राइट डिनाइड है, ठीक है, और यहाँ पे सिर्फ read list content and read and execute का Permission है। ठीक है, तो इसको अभी आप अप्लाई कीजिए, ओके कर दीजिए, ओके हो गया। तो अभी आपके Pendrive के अंदर जो जो फाइल्स हैं वो रहेंगे, लेकिन आप यहाँ से अगर कुछ डिलीट करना चाहते हैं तो वो डिलीट नहीं होगा। ठीक है, क्योंकि ये अभी राइट प्रोटेक्टेड बन चुका है। ठीक है, यहाँ पे आप कोई नया फाइल क्रिएट भी नहीं कर पाएंगे। ठीक है, ये देखिए एक्सेस डिनाइड बोल रहा है। ठीक है, तो अगर आप इसमें फिर वापस से कुछ राइट करना चाहते हैं तब आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पे जाके फिर से वापस यहाँ पे सिक्योरिटी में जाके एडिट में क्लिक करना है। आपको यहाँ पे अलाउ कर दीजिए, फुल कंट्रोल में दे दीजिए। ये आप तभी करेंगे आप जिस सिस्टम के ऊपर आप ये जो राइट Permission आप अलाउ कर रहे हैं कर रहे हैं, आपको उससे पहले ये श्योर होना पड़ेगा कि उस कंप्यूटर के अंदर कोई Virus नहीं है या फिर कोई Virus आपके जो आपका जो फाइल है उसको इफेक्ट कर नहीं पाएगा, तभी आप इसको अलाउ कीजिए। नहीं तो अगर उस सिस्टम में कोई Virus रहेगा तो आपका जो Pendrive के अंदर जो डेटा है उसको इफेक्ट कर सकता है। तो इसको आप अलाउ कर दीजिए, ओके कर दीजिए। अभी आप उसमें से कुछ भी डिलीट कर सकते हैं। ठीक है, और उसके अंदर फाइल्स को आप स्टोर भी कर सकते हैं। तो अभी मैं आप लोगों को जो चौथा Solution है उसके बारे में बताऊंगा, जो कि इतना यूज़फुल नहीं है, और ये क्यों इतना यूज़फुल नहीं है मैं आपको नेक्स्ट बताता हूँ। तो ये जो चौथा मेथड है इसके लिए मैं देखिए मैंने Pendrive को कनेक्ट कर दिया है, ये मेरा Pendrive है। ठीक है, तो इसके लिए मैं जाऊँगा सी एम डी पे, कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करना है। इसको आप रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कीजिए, ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप कमांड में टाइप कीजिए Diskpart
तो यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट Diskpart जो है वो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको लिस्ट डिस्क करना है। तो ये जो डिस्क फाइव है ये है मेरा Pendrive, ठीक है, जो कि आठ जी बी का है। तो मैं डिस्क को सिलेक्ट करता हूँ, select disk five, disk five को मैंने सिलेक्ट कर दिया। तो अभी यहाँ पे मुझे एक एट्रीब्यूट सेट करना है। तो एट्रीब्यूट सेट करने से पहले मैं देख लेता हूँ इसका क्या क्या एट्रीब्यूट्स हैं। सॉरी, एट्रीब्यूट्स डिस्क, तो ये यहाँ पे देखिए ये Read Only स्टेट नो है, मतलब ये Read Only नहीं है, ये Read Only नो मतलब Read Only नहीं है। तो इसको हम लोग अभी क्या करेंगे, Read Only बनाएंगे, मतलब इसमें Read Only का एट्रीब्यूट हमको ऐड करना है। तो Read Only का एट्रीब्यूट ऐड करने के लिए यहाँ पे attribute disk set read only, ठीक है। तो ये देखिए ये Read Only बन चुका है। अभी मैं वापस से एट्रीब्यूट का कमांड चलाएंगे तो देखिए ये अभी Read Only बन चुका है। तो अभी मैं इस Pendrive के अंदर कुछ भी नया बनाने का, यहाँ पे देखिए न्यू का ऑप्शन ही नहीं आ रहा है, तो मतलब हम लोग यहाँ पे कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये चीज़ सिर्फ जिस सिस्टम में हम लोग कर रहे हैं, ये जो हम मैं मैं जो अपने सिस्टम में चला रहा हूँ, ये जो चेंज मैंने किया है, इस ये जो एट्रीब्यूट का चेंज मैंने किया है, ये सिर्फ मेरे सिस्टम में ही एप्लीकेबल रहेगा। इस Pendrive को मैं किसी दूसरे कंप्यूटर में कनेक्ट करूँगा तो वो Read Only नहीं रहेगा, उसमें वो फिर से आप कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। तो इसलिए ये इतना ज़्यादा रिकमेंडेड नहीं है, इतना ज़्यादा मतलब ये not at all recommended है। तो ये इसको आप कभी भी भरोसा करके इसको आप यूज़ मत कीजिए। और अभी तक मैंने जितने सारे solutions आपको बताए हैं या फिर जितने सारे मेथड्स आपको मैंने बताए हैं, उनका जो क्रॉस प्लेटफॉर्म कंपैटिबिलिटी है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। सो पहला मेथड है वो सारे ऑपरेटिंग सिस्टम, सारे कोई भी टाइप के डिवाइस के ऊपर आप कनेक्ट करेंगे Pendrive को। आप Pendrive का जो हार्डवेयर प्रोटेक्शन की है उसको आप राइट प्रोटेक्टेड में राइट प्रोटेक्शन में सेट करके रखेंगे, कोई भी सॉफ्टवेयर हो, कोई भी Virus हो, कोई भी उस Pendrive के अंदर कुछ भी चेंज नहीं कर सकता। तो ये पूरा hundred percent cross platform compatible है, ठीक है। उसके बाद जो सेकंड मेथड है जिसमें आप जो Bit Locker के थ्रू आप उसको एनक्रिप्ट करेंगे, तो ये सिर्फ विंडोज सिस्टम्स के लिए ही इफेक्टिव है। आप अगर लिनक्स के किसी डिस्ट्रीब्यूशन में आप Pendrive को कनेक्ट करेंगे बिना किसी थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर के, आप उसको अनलॉक नहीं कर पाएंगे, क्योंकि लिनक्स में ये Bit Locker का अनलॉक का प्रोविजन नहीं है। मैंने जितना टेस्ट किया है मुझे नहीं मिला है। उसके बाद मेथड नंबर थर्ड जो मेथड मैंने आप लोगों को बताया वो आप सिर्फ वो सिर्फ विंडोज़ के लिए ही एप्लीकेबल है। जो एवरी वन User है उसके लिए आप राइट प्रोटेक्शन को एनेबल करके रखेंगे तो सिर्फ वो विंडोज़ में ही एप्लीकेबल रहेगा। आप किसी लिनक्स के सिस्टम में आप Pendrive को कनेक्ट करेंगे तो उसमें आप कुछ भी डेटा
उसके अंदर स्टोर कर सकते हैं या फिर आप डिलीट भी कर पाएंगे। लिनक्स में इतना ज़्यादा Virus का रिस्क नहीं होता है, तो आप उसको आराम से यूज़ कर सकते हैं। और ये जो फोर्थ मेथड है ये कहीं पे भी रिकमेंडेड नहीं है। आप विंडोज़ के सिस्टम के ऊपर भी आप इसको यूज़ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि एक सिस्टम आप जिस सिस्टम में इसको सेट करेंगे सिर्फ उसी सिस्टम में ये Read Only रहेगा, लेकिन दूसरे सिस्टम में वो Read Only नहीं रहेगा। उसके अंदर कुछ भी चेंजेस हो सकता है, Virus भी कर सकता है, जो User है वो भी उसके अंदर चेंजेस कर सकता है। I hope आप लोगों को ये जो चार सोल्यूशन मैंने एक्चुअली ये तीन है, ये जो तीन सोल्यूशन आप लोगों को मैंने बताए हैं ये आपको समझ में आ गया है। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे बोल सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, सब्सक्राइब कर लीजिए clicks and bits को, क्योंकि मैं ऐसे ही computer servers, networking and I O T related advance basic and latest topics के ऊपर वीडियोस बनाता रहता हूँ, वो भी प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के साथ। यहाँ पे स्क्रीन पे और भी रिलेटेड वीडियो शो हो रहे होंगे, आप उनको भी देख सकते हैं। Thank you for watching this video. मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।